जरीपटका थाना अंतर्गत हुड़को कॉलोनी में रहने वाली एक महिला से पैसे दो गुना करने का झांसा देकर 22 लाख पचास हजार रुपए की ठगी करने का मामला सामने आ रहा है। शिकायत करने के बावजूद अब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है, जिस पर पीड़ित महिला ने पुलिस कमिश्नर से आरोपियों के खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई की मांग की है। जानकारी के मुताबिक पीड़ित महिला सोनाली रलालकर साखरे की पहचान साल 2018 में आरोपी सोनू सिद्दीकी से हुई थी, जिसने महिला को बताया कि वो और उसका भाई एक इन्वेस्टमेंट कंपनी में काम करते हैं। इसी कंपनी को भारत सरकार की मान्यता भी प्राप्त है और जिसमें बहुत से लोग निवेश भी करते हैं और लगभग छः महीनों में निवेशकों का पैसा डबल कर दिया जाता है। शुरुआत में महिला ने इसमें कोई भी रुचि नहीं दिखाई, जिस वजह से आरोपी ने महिला से दोस्ती बढ़ाई और महिला से अपनी कंपनी में निवेश करने का आग्रह करने लगा। उसी सिलसिले में आरोपी ने महिला के पास निवेश करने का लाइसेंस तथा अशोक स्तंभ वाला स्टैंप भी दिखाया। धीरे धीरे महिला के साथ धोखाधड़ी करने हेतु उपरोक्त गैर अर्जदारों ने महिला का विश्वास संपादन किया और महिला को निवेश करने हेतु मजबूर कर दिया। कई बार दिखावे के लिए कंपनी का पूरा स्टाफ महिला के घर भी पहुंचा और स्टाफ ने महिला को डॉक्यूमेंट भी बताए। गैर अर्जदारों की बातों से प्रभावित होकर महिला ने उन पर विश्वास किया और 26 मार्च साल 2018 में एसबीआई खाते से इमरान खान के बैंक खाते में करीबन एक लाख अस्सी हजार रुपए निवेश हेतु ट्रांसफर किए। इसी तरह महिला ने एचडीएफसी बैंक से करीबन साल 2022 में सत्रह लाख पचास हजार रुपए निवेश तथा करीबन पाँच लाख रुपए नकद बैग में डालकर इमरान खान और उसके भाइयों को महिला ने अपने ही घर पर दिए। लेकिन छह महीने उपरांत भी महिला को निवेश किए हुए पैसे की प्राप्ति स्वरूप कोई भी मूल्य नहीं मिला। तब महिला ने उनसे अपने पैसे वापस करने के हेतु विनती की। तभी आरोपियों ने महिला को एक्सिस बैंक के चार चेक दे डाले। चेक देने की वजह से महिला ने विश्वास रखकर कुछ दिन और सब्र किया, परंतु उसके बाद वह सभी लोग महिला के पैसे देने में टाल मटोल करने लगे। उसी कारण महिला उनके घर जाने लगी। 10 जुलाई 2022 को जब महिला अपने पैसे लेने हेतु आरोपियों के घर गई, तब आरोपियों ने महिला से गाली गलौज करना शुरू कर दी और महिला को उसकी जाति पर बुरा भला कहने लगे और महिला को जान से मारने तक की भी धमकी दे डाली, जिसके बाद महिला ने मामले की जानकारी पुलिस को दी। महिला ने आरोप लगाया है कि आरोपी सट्टे का काम भी करते हैं और इसी तरह लोगों को जाल में फंसा कर लूटते हैं। महिला ने मामला दर्ज कर पुलिस से धोखाधड़ी करने वाले आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करने तथा न्याय दिलाने की मांग की है।
मैं सोनाली रत्नाकर साखरे, रहना जरीपटका हुड़को कॉलोनी में है। मेरी मुलाकात मोहम्मद इमरान खान से हुई थी 2017 में। अच्छी दोस्ती हुई, हमारे घरेलू संबंध, घनिष्ठ संबंध थे। घर में आना जाना था, दोस्ती आगे बढ़ी। उसने मुझे अपने भाइयों से मिलाया, बातचीत हुई, हम लोग साथ में घूमना फिरना सब चीज़ें होती थी। फिर उसने मुझे एक इन्वेस्टमेंट कंपनी के बारे में बताया।
जो उसने मुझे भारत सरकार का ठप्पा दिखाया और तीन मुंडी वाला भारत सरकार का स्तंभ था उसमें और उसमें उसने मुझे बताया कि काफ़ी लोग इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं, पैसा डबल करके मिलता है और फिर उसने काफ़ी समय होने के बाद मुझसे धीरे धीरे पैसे लेना शुरू किया और बहुत ही मतलब क्लोज आके फ्रेंडली रिलेशन बना के ये आपसे पैसे लेता है तो आप थोड़ा सतर्क रहे ताकि जो मेरे साथ हुआ वो लोगों के साथ नहीं हो। और मैंने जेरीपटका थाने में इसके अगेंस्ट कंप्लेंट दर्ज कराई है, एफआईआर होने में काफ़ी टाइम लग गया। फिर ये एफआईआर की कॉपी है और मैंने पीआई सर ने मुझे ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया, डीसीपी ने मुझे सपोर्ट किया है, डीसीपी श्रवण दत्त ने काफ़ी मेरी सपोर्ट किया है। और ये जो मुझसे मिले हैं इमरान खान मुख्य आरोपी है और ये पांच भाई हैं, ये सबको ऐसे ही ट्रैक करते हैं और ऐसे ही मिलके सबको फंसाते हैं। मोहम्मद इमरान खान, जावेद खान, ओवैस बेग, इश्तियाक खान और एक आखिरी इनका एक भाई है रिजवान खान। ये सारे भाई है और बाद में फिर लोगों को ऐसे ही फंसाते हैं और इनका बुकी का भी काम है और इन्वेस्टमेंट कंपनी बोल के झूठा भारत सरकार का ठप्पा दिखा के लोगों को फंसाते हैं। एकदम आपसे क्लोज आ जाएंगे और उसके बाद में फिर आपके साथ में घूमना, शॉपिंग, हर चीज़ करेंगे और उसके बाद में फिर आपको ऐसे झूठे झूठे से फंसाएंगे। और इनके सारे भाई ऐसे ही है, इनका बुकी का भी काम है और इनका बीफ मार्केटिंग का भी कुछ ऐसा काम है। और मैं चाहती हूँ कि इनके ऊपर में कार्रवाई हो और इनको अरेस्ट किया जाए, क्योंकि पुलिस से इनकी काफ़ी सेटिंग है और ये मैंने अपने आंखों से देखा है। और पीआई सर जो है, पीआई बाकल जेरीपटका में, उनका बर्ताव बहुत गलत था मेरे साथ कि आपको जो करना है करिए। एक्चुअली मेरा जो कंप्लेंट है पहले मुख्यमंत्री को गया, मुख्यमंत्री से सीपी से, सीपी से डीसीपी को गया है और डीसीपी सर ने फिर हेल्प की मेरी आखिरी फाइनली कि पीआई को बोल के मेरा एफआईआर दर्ज करवाए, नहीं तो एफआईआर दर्ज नहीं हो रहा है। मेरी पहली कंप्लेंट थी जुलाई की, जुलाई से जुलाई 2022 में, अब तक की मेरी कंप्लेंट आज हुई है चौबीस दो दो हज़ार तेईस में हुई है। करीब आठ महीने लग गए एफआईआर करवाने में, जिसके लिए मैंने काफ़ी एफर्ट लगाए हैं और डीसीपी सर ने इसके लिए मेरी हेल्प की है। मैं चाहती हूँ कि बाकल सर इनको अरेस्ट करे और ऐसे लोगों को सज़ा मिले। जबकि मुझे ये बोला गया कि अरेस्ट नहीं होंगे, जो करना है हम करेंगे, थाना हमारा है, हम डिसाइड करेंगे क्या करना है। तो मैं चाहती हूँ उनको सज़ा मिले प्लीज़। तो मेरी ये मांग है कि इन लोगों को अरेस्ट किया जाए, जो कि ये लोग इतना कह रहे हैं कि हम लोग अरेस्ट नहीं होंगे और पीआई ने भी मुझे बोला है कि इनको अरेस्ट करना नहीं करना ये हमारे ऊपर है, बट अरेस्ट तो बनता है जहाँ तक मैं जानती हूँ। और मेरे साथ जैसी फंसवणूक हुई प्लीज़ किसी और के साथ ना हो, लोग ऐसे फंसे नहीं। और माननीय अमितेश कुमार जी से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, जो मैं उनसे पर्सनली मिलकर भी आई हूँ, कि सर प्लीज़ आपने इतनी हेल्प की, आगे भी हेल्प कीजिए और मेरे जैसी फंसवणूक किसी लड़के लड़कियों के साथ ना हो और इन लोगों को सज़ा मिले। इनको अटक अभी तक नहीं हुआ, ये लोग खुलेआम घूम रहे हैं और जान से मारने की धमकी और मेरा एक्सीडेंट भी इन लोगों ने करवाया, जिसके सारे प्रूफ मेरे पास है। और पीआई बाकल ने ज़रा भी सपोर्ट नहीं किया। मैं चाहूँगी कि बाकल सर स्ट्रिक्टली इनके ऊपर एक्शन ले, बस इतना ही मैं चाहती हूँ। मेरा जो अमाउंट है बाईस लाख पचास हज़ार रुपये का, वो मुझे वापस मिले, ये मैं नया चाहती हूँ आपसे।
और मेरी रिक्वेस्ट है कि ऐसा दूसरों के साथ तो नहीं नहीं हो, बट इनकी इन्वेस्टिगेशन कंपनी कौन सी है, कौन सा भारत सरकार का ठप्पा है, पुलिस मुझसे पूछती है, जबकि ये इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, ये उनसे पूछिए कि कौन सी आपकी भारत सरकार मान्यता है या कौन सी कंपनी है, कौन सा भारत का ठप्पा दिखाई, ये पुलिस का काम है। तो पुलिस अपना काम सही तरीके से करे। मेरे 22 लाख पचास हज़ार मुझे मिले, जो कि मैंने उसको चेक से दिए हैं, उसके अकाउंट में दिए, उसके भाइयों के अकाउंट में दिए, इसके सारे प्रूफ मैं डीसीपी सर को दे चुकी हूँ। और मैं चाहती हूँ कि अ, मेरा पैसा मेरे को रिटर्न मिले। और हाँ, वो मोस्टली आप लोगों से कैश लेके जाते हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे अमाउंट उनको कैश भी दिए, आउट ऑफ द वे जाके उनकी हेल्प की, जिसका कोई मेरे को सिला मिला नहीं और मेरे साथ में बहुत बड़ी फ्रॉड हुई है। 420 तो उन पर दाखिल हुई है, मैं चाहती हूँ वो अरेस्ट भी हो जाए। ये एफआईआर की कॉपी आप देख सकते हो, बस मैं यही चाहती हूँ।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।